Hello friends, practice and revision में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि why does light bend. Light जब वन मीडियम से अनदर मीडियम जब ट्रेवल करता है, लाइक रेयर टू डेंसर या डेंसर टू रेयर ट्रेवल करता है, तो वो बैंड क्यों करता है। जिस प्रकार इस इमेज में देखिए क्या है, जब ये light है, ये हमारा क्या है, ये रेयर मीडियम है और ये the glass slab will be denser medium. तो जब रेयर से डेंसर मीडियम की और light जब हमारा ट्रेवल किया तो क्या हुआ, ये बैंड कर गया है। ये एक्चुअली टुवार्ड्स भी बैंड कर सकता है, ये अभी डिपेंड करता है कि किस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है, रेयर टू डेंसर या डेंसर टू रेयर, उस पर डिपेंड करता है। लेकिन हम उस चीज़ के बारे में इस वक्त बात नहीं करेंगे, हम ये बात करेंगे कि light एक्चुअली बैंड क्यों करता है, वाई डज it bend. तो देखिए ये हमारे पास क्या है, ये ग्लास स्लैब है। अब ये एक light का रे है, this is light ray, incident हुआ और ये रिफ्रैक्ट कर गया। तो जब कभी हमारा रे किसी एक इंक्लाइंड एंगल बनाएगा, जो ये पार्टिंग सरफेस हुआ हमारा दो मीडियम का, उसके साथ एक इंक्लाइंड एंगल बनाएगा, वो तभी क्या होगा, रिफ्रैक्ट करेगा। यदि वो नॉर्मल रहता, यदि वो नॉर्मल यदि हमारा है इस तरह से नॉर्मल यदि वो इंसिडेंट करेगा तो वो रिफ्रैक्ट नहीं करेगा, वो सीधा ही इधर पास आ, इधर पास कर जाएगा। It will not reflect, refract sorry, जब वो नॉर्मल फॉल करेगा इस ग्लास स्लैब में। अब ये ऐसा क्यों होता है, वाई डज it refract? जब ये किसी इंक्लाइंड एक एंगल बनाते हुए जब इस पर फॉल करता है तो क्यों रिफ्रैक्ट करता है? एक्चुअली जो light है हम उसे रे की तरह देखते हैं, light इसे रेज रे की तरह देखते हैं, लेकिन वो एक वन डायमेंशन चीज़ नहीं है। It is not a one dimension thing. इसका जो डायमेंशन है वो थ्री डी डायमेंशन है। क्यों थ्री डी डायमेंशन है? क्योंकि light is a wave, इसका वेव नेचर है, light is a electromagnetic wave, इसलिए इसके पास क्या है, three D dimension. It is not a one dimension thing. हम रेज की तरह देखते हैं, इसका मतलब नहीं कि हमारे पास ये वन डायमेंशन है। तो चलिए हम इसे एक एग्जाम्पल की तरह समझते हैं, बाय टेकिंग एन एग्जाम्पल कि हमारे पास क्या है, ये हमारी एक पार्टिंग लाइन है, this is our the yellow line is our a parting line, और ये हमारा रहा स्मूथ रोड। येलो के अप में क्या है, स्मूथ रोड है, और येलो के डाउन में एक रफ रोड है। ओके, येलो के अप में स्मूथ रोड और येलो के डाउन में rough road. And we have a van, हमारे पास एक गाड़ी है, this one is गाड़ी जिसका फ्रंट व्हील है हमारे पास। मान लीजिए अभी हमारा क्या है, ये गाड़ी का फ्रंट व्हील ओनली है। अब जब ये गाड़ी मूव करेगा, ये गाड़ी मूव किया, अभी फॉरवर्ड मूव किया, और जब फॉरवर्ड मूव किया तो क्या हुआ, अब इस वक्त देखिए कि यह व्हील, यह व्हील जो है रफ रोड में आया और यह व्हील क्या है, स्मूथ रोड में है। Okay, this wheel is on rough road and this wheel is on smooth road. तो क्या होगा, इस रफ के कारण, इस रफनेस के कारण इस व्हील का, द राइट व्हील का क्या होगा, स्पीड जो है डिक्रीज कर जाएगा।
और इस, इसका स्पीड डिक्रीज कर जाएगा और, और द लेफ्ट व्हील का जो स्पीड है राइट व्हील के मुकाबले क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा। इसका स्पीड ज़्यादा रहेगा और इसका स्पीड डिक्रीज कर जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो लेफ्ट व्हील है वो डिस्टेंस ज़्यादा ट्रेवल करेगा और जो राइट व्हील है वो डिस्टेंस लेस ट्रेवल करेगा, it will travel less distance. अब देखिए, अब एक चीज़ समझिए कि हम दो सर्कल बनाते हैं यदि, ठीक है, एक दो सर्कल हमने बनाया तो क्या हुआ, the circumference of the outer circle, ये जो आउटर सर्कल का जो सर्कमफ्रेंस है वो ज़्यादा है मुकाबले इनर सर्कल के, इनर सर्कल का सर्कमफ्रेंस है कम है। तो उसी प्रकार से क्या होगा, जब इसका स्पीड लो हो गया राइट व्हील का और डिस्टेंस कम ट्रेवल करेगा तो ये बैंड करेगा, और बैंड करेगा तो क्या होगा, इस तरह से एक सर्कमफ्रेंस, एक सर्कल में बैंड किया मान लेते हैं, ये हमारा इनर हो गया, ये इनर सर्कल में बैंड करेगा और ये बैंड करेगा, ये आउटर सर्कल में बैंड करेगा। तो इस प्रकार से ये ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया और ये ट्रेवल किया कम डिस्टेंस। ओके, देखिए इस प्रकार से ये, इस प्रकार से ये बैंड किया, तो ये जो है, ये जो कितना ये लेस डिस्टेंस ट्रेवल किया कंपेयर टू दिस वन, ये ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो इस प्रकार से light में भी, इस प्रकार से light में भी क्या होता है, light भी बैंड करता है। क्यों? क्योंकि वो एक वेव की तरह है, it not a one dimension thing, वो वन डायमेंशन चीज़ नहीं है, वो वेव की तरह है। और इस प्रकार से इस एग्जाम्पल के माध्यम से हम ये समझ सकते हैं कि वो light bend करता है। ये तो हम जानते हैं कि उसका स्पीड स्लो होगा, that it will slow down when it come to from rare medium to denser medium में जब भी आएगा तो उसका स्पीड स्लो होगा, लेकिन क्यों बैंड करता है, क्यों ये मुड़ जाता है, दैट्स द कॉज। तो धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए, आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा।